साथ जमर्री दो हज़ार चौबिस की ये तारीक थी और जगर थी बिहार का बेवी सराय करीद नौ बज़े यहां एक घर में लड़ाई होती है पत्ली महेश्वर अपनी पत्नी रानी से ये कहता है कि मैं तुम्हें दूसे रड़कों से बात करने और इंस्टाग्राम वील्स बनाने के लिए मना करता हूँ तो तुम ऐसा क्यों करती हो अब रानी इस पर कहती है कि मेरी मर्जी मैं जो भी करूँ तुम होते कौड हो मुझे रोकने टोगने वारे इतनी सी बात थी विवाद शुरू हो जाता है और विवाद इतना बढ़ता है कि अगले दिन महेश्वर की अपनी सस्राल में लाश मेंती है पूरा मामला क्या है? दरसल साथ साल पहले समस्तिपूर जिला के नरहन गाओ के रहने वाले महीश्वर का बेवी सराय के फफ़ोद गाओ के रहने वाली रानी से अफेर चला दोनों ने इस रश्टे को आगे बढ़ाया और फैसला लिया घरवालों की रजबंदी से शादी भी हो गई सस्वाल वालों को रानी की हरकत पसंद नहीं थी लेकिन किसी ने शुरुवात में तो उसे कुछ कहा नहीं बाद में पती महिश्वर ने उसे इस बात के लिए टोकना शुरू कर दिया अब रानी को ये अच्छा नहीं लगा और रानी फिर भी नहीं मानी इसे बीश महिश्वर की कॉलकता में नौक्ति लग गई वो कॉलकता शिफ्ट हो गया जबकि रानी सुस्राल में ही रह रही थी रानी की जिंदगी में एक अन्य शक्स की एंची हो गई रानी से घंटों घंटों बात करती जिसकी बज़न से सुस्राल में उसका विवाद भी हो गया और वो मायके चली गई मायके में रहते वे रील्स का चसका ऐसा चड़ा ये चसका छूटे रही थी था उतना ही जरूरी लगता था जितना कि किसी इंसान को सांस लेना ये सिर्सरा चलता रहा साल बीटते गए फिर एक दिन रानी ने महेश्वर को कहा कि वे उसके मायके आए महेश्वर कॉलकता से सीधी बेगुसराय के फफोध गाउं पहुचर अविवार की रात को दोनों के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया तबी उसको देखा कि मायके में उसकी बीवी का प्रेमी भी आया हुआ है अब तीनों के भी श्रडाई हो गई इसमें रानी ने दो बहनों और अप्टे प्रेमी संग मिलकर महेश्वर को मार डाला इससे पहली कि वो लोग महेश्वर की लाश को ठीकानी लगाते हैं महेश्वर के फोन पर उसके भाई रुदल का फोन आया फोन किसी और ने नहीं बलकि रानी के प्रेमी नी उठाया और कोई बहाना बना का फोन काट दिया अब उसे शक होता है तो उसने पिता को समस्थे कुल में जानकारी दी रुदल कॉलकता में ही रहता था इसलिए उसने पिता से कहा कि में ब्योगिर सराय जाकर देखे कि भाई को कुछ हुआ तो नहीं है महिशर के पिता फफफवत गाउं पहुंचे तो उन्हें उनके सस्वाल में उसकी लाश फंदे पर लटके रोड़ी इसकी जानकारी तुरंद पुलिस को दी गई मामला दर्ज करके पुलिस ने चारो आरोपियों गिरबतार कर लिया आरोपियों में रानी, रानी का प्रेमी, रानी की वहने, रोजी और सुरीता शामिल है पूश्ताज की जा रही है आगे की बात कारवाई के लिए कही जा रही है दरसल अगर मैं बात करू रानी की तो इंस्टाग्राम पर रानी के 9500 से ज़्यादा फॉलोवर्स है उसके अकाउन में 655 रील्स है क्या यह हो सकता है कि रील्स बनाने से रूखना भी मौत की वज़ा हो सकती है आज के समय में जहां एक तरफ हम आधुनिक्ता की तरफ बढ़ रहे हैं और सोशल मीडिया का सब्स्यादा अस्तमाल कर रहे हैं यह सोशल मीडिया कई लोगों की मौत का कारण की बन रहा है और महिश्वर के साथ ही कुछ ऐसा ही हुआ कि अपनी पत्नी को रील्स बनाने से रूखना इतना महंगा पढ़ गया कि उसकी जान चलिए